ओम नमः शिवाय हर हर महादेल शिव जी आपकी हर मनो कामना पूर्ण करें गुरु जी की भविश्य वानी चलिए जानते हैं मेश राशी आपका उरजास्तर उंचा रहेगा आपकी लगन और मेहंत पर लोग हौर करेंगे और आज इसके चलते आपको कुछ वित्तिय लाब मिल सकता है कुछ समय आप अपने शौब और अपने परिवार वालों की मदद में भी धर्च कर सकते हैं विवादित मुद्दों को उठाने से बचें अगर आप आज डेट पर जा रहे हैं तो व्यावसाएक साजीदार सहयोग करेंगे और आप साथ मिलकर टलते आ रहे कामों को पूरा कर सकते हैं छात्रों के दिमाग में आज प्यार का बुखार चा सकता है और इस वजह से उनका काफी समय बरबाद हो सकता है आपका वैवाहिक जीवन आपके परिवार के चलते नकारात्मकर रूप से प्रभावित हो सकता है लेकिन आप दोनों होश्यारी से चीजें संभाल सकते हैं उपाए हैं प्रेमी प्रेमिका को काले स्फेद वस्त्र भेंट में देने से प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी भागेशाली रंग हैं क्रीम, भागेशाली अंख हैं साथ आपके लिए वास्तु टिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो इसके लिए पुष्य नक्षत्र में शंक पुषपी की जर्चांदी की डिब्बी में रखकर तिजोरी में रखें पूजापाट जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने हेतु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें व्रिश राशी आपकी उमीद एक मेहेक से भरे हुए घूपसूरत फूल की तरह खिलेगी आपको कैस रोतों से आर्थिक लाब होगा जीवन साथी के साथ अपने रिष्टों में तनाव दूर करने के लिए अच्छा दिन है रिष्टे की इस नाजुक दोर से जुड़े दोनों ही लोगों को इसके लिए समर्पित होना चाहिए और एक दूसरे के लिए दिल में यधीन और प्यार होना चाहिए हालात ठीक करने की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लें और सकारात्मक तोर पर पेहेल करें आपके प्यार को न सुनना पड़ सकता है पेशेवर तोर पर अपने अच्छे काम की पहचान आपको मिल सकती है अपने व्यक्तित्व और रंगरूप को बेहतर बनाने का कोशिश संतोषजनक साबित होगी आपके और आपके जीवनसाथी के बीच कोई बाहरी व्यक्ति दूरी पैदा करने की कोशिश कर सकता है लेकिन आप दोनों चीजें संभाल लेंगे उपाए हैं प्रेमी प्रेमिका को काले स्फेद वस्तर भेंट में देने से प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी भागेशाली रंग हैं हरा, भागेशाली अंख हैं एक आपके लिए वास्तुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो इसके लिए पुष्य नक्षत्र में शंक पुषपी की जर्चांदी की डिब्बी में रखकर तिजोरी में रखें पूजापाट जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने हेतु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें मिथुन राशी शारीरिक बीमारी के सही होनी की काफी संभावनाए हैं और इसके चलते आप शीगर ही खेलकूद में हिस्सा ले सकते हैं जो लोग शादी शुदा हैं उन्हें आज अपने बच्चों की पढ़ाई पर अच्छा खासा धन खर्च करना पड़ सकता है अपने दोस्तों और परिवार के सहयोग के चलते आप नए आत्मविश्वास और रोमान से भर पूर रहेंगे रुमानी यादें आज आपके ऊपर च्छाई रहेंगी तब तक कोई वादा न करें जब तक कि आप पूरी तरह उसे पूरा करने में सक्षम न हो नए विचारों और आइडिया को जांचने का बेहतरीन वप्त जो यहां समझते हैं कि शादी सिर्फ सेक्स के लिए होती है वे गलत है क्योंकि आज आपको सच्चे प्यार का एहसास होगा उपाए हैं कोईले के आठ टुकडे बहते पानी में प्रवाहित करने से नौकरी वा बिजनेस में उन्नती होगी भागेशाली रंग हैं सफेद, भागेशाली अंख हैं तीन आपके लिए वास्तुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो इसके लिए पुशे नक्षत्र में शंक पुषपी की जर्चांदी की डिब्बी में रख कर तिजोरी में रखें पुजापाट जब तब कप पूर्ण फल प्राप्त करने हेतु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें करकराशी आपकी सिहत ठीक रहेगी लेकिन यात्रा आपके लिए ठकाओ और तनावपूर्ण साबित हो सकती है धन से जुड़ा कोई मसला आज हल हो सकता है और आपको धन लाब हो सकता है एक पारिवारिक आयोजन में आप सभी के ध्यान का केंद्र होंगे अचानक हुई रोमांटिक मुलागात आपके लिए उलजन पैदा कर सकती है आप आप निश्चित तोर पर ऐसे लोगों से मिलेंगे जो आपके करियर में मददगार साबित होंगे दूसरों को यह बताने के लिए ज़्यादा उतावले नहों कि आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं आज आपको अपने जीवन साथी का दैविय पक्ष देखने को मिल सकता है उपाए हैं शिव जी की पूजा करें तो स्वास्थे अच्छा रहेगा भागेशाली रंग हैं केसरिया, भागेशाली अंख हैं आठ आपके लिए वास्थुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो इसके लिए पुशे नक्षत्र में शंख पुशपी की जर्चांदी की डिब्बी में रखकर तिजोरी में रखे पुजा पाठ जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने हे तु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें सिंग राशी परेशानियों के बारे में सोचते रहने और तिल का तार करने की आपकी आदत आपके नैतिक तानेबाने को कमजोर कर सकती है यदी शादी शुदा हैं तो आज अपने बच्चों का विशेश ख्याल रखें क्योंकि यदी आप ऐसा नहीं करते तो उनकी तबियत बिगर सकती है और आपको उनके स्वास्थे पर काफी पैसा खर्च करना पड़ सकता है आपकी दिल्चस प्रचनात मक्ता आज घर के वातावरन को सुख़द बनाएगी एक तरफा प्यार आपके लिए काफी धतरनाक साबित होगा आप लंबे समय से दफ्तर में किसी से बात करना चाह रहे थे आज ऐसा होना मुम्किन है इस राशी के लोगों को आज अपने आपको समझने की जरूरत है यदि आपको लगता है कि आप दुनिया की भीर में कहीं खो गए हैं तो अपने लिए वक्त निकाले और अपने व्यक्तित्व का आकलन करें जीवन साथी के ख्राब व्यवहार का नकारात्मक असर आपके उपर पढ़ सकता है उपाए है आर्थिक स्थिती अच्छी करने के लिए लहसुन या प्याज की गांट बहते जल में प्रवाहित करें भागेशाली रंग हैं लाल, भागेशाली अंख हैं दो आपके लिए वास्तुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो, इसके लिए पुष्य नक्षत्र में शंक पुष्पी की जरचांदी की डिब्बी में रखकर तिजोरी में रखें पुजापाट जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने हेतु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें कन्याराशी आपका प्रबल आत्मविश्वास और आज के दिन का आसान कामकाज मिलकर आपको आराम के लिए काफी वप्त देंगे पैसे की अहमियत को आप अच्छे से जानते हैं इसलिए आज के दिन आपके द्वारा बचाया गया धन आपके बहुत काम आ सकता है और आप किसी बड़ी मुश्किल से निकल सकते हैं किसी धार्मिक स्थल या संबंधी के यहाँ जाने की संभावना है रोमांटिक मुलाभात आपकी धूशी में तरके का काम करेगी पर्यटन छेत्र आपको बढ़िया करियर दे सकता है यह समय अपनी मेहित्वा कांक्षा को समझने और उसे पूरा करने के लिए कड़ी मेहंत करने का है सफलता आपका बेताबी से इंतजार कर रही है आज आपके करीबी लोग आपके करीब आने की कोशिश करेंगे लेकिन अपने मन को शांत बनाए रखने के लिए आप एकांत में समय बिताना पसंद करेंगे यह शादी शुदा जिंदगी के सबसे खास दिनों में से एक है आपको प्रेम की गहराई का अनुभव करेंगे उपाए हैं किसी बुजुर्ग स्त्री को सफेद वस्तों, चावल, चीनी, आटा, मैदा, दूद से बना भोजन कराने से नौकरी बिजनेस में उन्नती होती है भागेशाली रंग हैं गुलाबी, भागेशाली अंख हैं छे आपके लिए वास्तो टिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो, इसके लिए पुशे नक्षत्र में शंक पुश्पी की जर्चांदी की डिब्बी में रखकर तिजोरी में रखें पुजापाट, जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने है तु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें तुला राशी जब आप कोई फैसला लें, तो दूसरों की भावनाओं का भास भयाल रखें आपका कोई भी धलत निर्ने नकेवल उन पर लराब असर डालेगा, बलकि आपको भी मानसिक तनाव देगा इस राशी के कुछ लोगों को आज जमीन से जुड़े किसी मुद्दे को लेकर धन खर्च करना पड़ सकता है तनाव का दौर बर्धरा रहेगा, लेकिन पारिवारिक सहयोग मदद देगा आज के दिन प्यार की कली चटक कर फूल बन सकती है कारेक्षेत्र में किसी विशेश व्यक्ती से आपकी मिलाकात हो सकती है कोई आध्यात्मिक गुरू या बड़ा आपकी सहायता कर सकता है आखें दिल की बातें बयान कर देती है यह दिन अपने जीवन साथी के साथ इसी भाशा में बात करने के लिए है उपाए है पलाश पुश पसंकाशन तारका ग्रहे मस्तकम रोधरंग रोधरत्मकन घोरंतं केतुम प्रण्मा में है इस मंत्र का ग्यारह बार उच्चारन करें भागेशाली रंग हैं हरा, भागेशाली अंख हैं साथ आपके लिए वास्तुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो इसके लिए पुषे नक्षत्र में शंक पुषपी की जर्चांदी की डिब्बी में रख कर तिजोरी में रखें पुजापाट जब तब कपूर्ण फल प्राप्त करने है तु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें सिहत की तरफ जरा ज्यादा हौर करने की जरूरत है केवल एक दिन को नजर में रख कर जीने की अपनी आदत पर भाबू करें और जरूरत से ज्यादा वप्त वपैसा मनोरंजन पर धर्च न करें प्रभावशाली और मेहित्वपून लोगों से परिचे बढ़ाने के लिए सामाजिक गतिविदिया अच्छा मौभा साबित होंगी आप आज प्रेमपून मनोभाव में होंगे इसलिए अपने प्रिय के साथ कुछ अच्छा समय बिताने की योजना बनाए आज आपकी कलात्मक और रचनात्मक क्षमता को काफी सराहना मिलेगी और इसके चलते अचानक लाब मिलने की संभावना भी है लंबे वप्त से लटकी हुई दिद्धतों को जल्द ही हल करने की जरूरत है और आप जानते हैं कि आपको कही नखी से शुरुआत करनी होगी इसलिए सकारात्मक सोचें और आज से ही प्रयास शुरू करें थोड़ी सी कोशिश करें तो यह दिन आपके वैवाहिक जीवन के सबसे विशेश दिनों में से एक हो सकता है उपाए है ओम बुम बुधाय नमह मंत्र का जाब सुभशाम दोनों समय ग्यारह बार करने से स्वास्थे बना रहेगा भागेशाली रंग हैं गुलाबी, भागेशाली अंख हैं पांच आपके लिए वास्तुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो, इसके लिए पुशे नक्षत्र में शंक पुषपी की जर्चांदी की डिब्बी में रख कर तिजोरी में रखें अगर आप बहुत ज़्यादा तनाव महसूस कर रहे हैं, तो बच्चों के साथ अधिक समय बिताए उनके प्यार भरे आलिंगन और मासु मुस्कुराहट आपकी सभी परेशानियों को भत्म कर देंगे आर्थिक जीवन में आज खुशाली रहेगी इसके साथ ही आप करजों से भी आज मुक्त हो सकते हैं बच्चे भविशे की योजनाए बनाने की अपेक्षा घर के बाहर ज़्यादा समय बिताकर आपको निराश कर सकते हैं व्यक्तिकत मार्गदर्शन आपके रिष्टे में सुधार लाएगा लेखक और मीडिया कर्मी बड़ी ख्याती प्राप्त कर सकते हैं आपका व्यक्तित वैसा है कि ज़्यादा लोगों से मिलकर आप परेशान हो जाते हैं और फिर अपने लिए वक्त निकालने की कोशिश करने लग जाते हैं इस लिहाद से आज का दिन आपके लिए बहुत उम्दा रहने वाला है आज आपको अपने लिए परियाप्त समय मिलेगा आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से जिंदगी की मुश्किलों का आसानी से सामना कर सकते हैं उपाए हैं इमली के पेड को जल से सींचने से स्वास्थे अच्छा रहेगा भागेशाली रंग हैं आसमानी, भागेशाली अंख हैं चार आपके लिए वास्तु टिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो इसके लिए पुशे नक्षत्र में शंक पुशपी की जर्चांदी की डिब्बी में रख कर तिजोरी में रखें पूजा पाट जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने हैं तु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें मकर राशी अगर आप सहयोग न करें तो कोई आपसे नहीं जगर सकता है सबसे अच्छा रिष्टा बनाए रखने की कोशिश करें आज आपके और आपके प्यार के बीच कोई आ सकता है अन्य दिनों की अपेक्षा आज आपके सहकर्मी आपको अधिक समझने की कोशिश करेंगे आज लोग आपकी वह प्रशंसा करेंगे जिसे आप हमेशा से सुनना चाहते थे लंबे समय से कामकाज का दबाव आपके वैवाहिक जीवन के लिए कठिनाई खड़ा कर रहा है जीवन अच्छा होगा भागेशाली रंग हैं पीला भागेशाली अंख हैं तीन आपके लिए वास्तोटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो इसके लिए पुशे नक्षत्र में शंक पुशपी की जर्चान्दी की डिबबी में रख कर तिजोरी में रखें पुजापाट जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने हेतु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें कुम्ब राशी अपनी क्षमताओं को पहचाने क्योंकि आपके अंदर ताधत की नहीं बलकि इच्छा शक्ती की कमी है आपकी माता पक्ष से आज आपको धन लाब होने की पूरी संभावना है हो सकता है कि आपके मामा या नाना आपकी आर्थिक मदद करें दिन के उत्तरार्द में अचानक आई कोई अच्छी जबर पूरे परिवार को भूशी देगी समहल कर दोस्तों से बात करें क्योंकि आज के दिन दोस्ती में दरार पढ़ने की आशंका है साजीदारी की परियोजनाए सकारात्मक परिनाम से ज़्यादा परेशानिया देंगी कोई आपका बेजा फाइदा उठा सकता है और उसे ऐसा करने देने के लिए आप थुट से ही नाराज हो सकते हैं पैसा, प्यार, परिवार से दूर होकर आज आप आनंद की तलाश में किसी आध्यात में गुरू से मिलने जा सकते हैं जीवन साथ ही यह जता सकता है कि आपके साथ रहने का क्या-क्या खामियाजा उसे भुगतना पड़ रहा है उपाए है किसी भी गरीब कन्या को हरा वस्त्रदान करने से प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे भागेशाली रंग है नीला, भागेशाली अंख है नौ आपके लिए वास्तुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो, इसके लिए पुष्य नक्षत्र में शंक पुष्पी की जर्चांदी की डिब्बी में रखकर तिजोरी में रखें पुजापाट जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने है तू सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें मीन राशी आपका सबसे बड़ा सपना हधीधत में बदल सकता है लेकिन अपने उत्साह को भाबू में रखें क्योंकि ज़्यादा भुशी भी परेशानी का सबब बन सकती है आज का दिन ऐसी चीजों को जरीदने के लिए बढ़िया है जिनकी धीमत आगे चलकर बढ़ सकती है घरेलू मामलों पर तुरंट ध्यान देने की जरूरत है आपका हमदम आपको पूरे दिन याद करता रहेगा उसे कोई प्यारा सरप्राइज देने की योजना बनाए और इसे उसके लिए एक खुबसूरत दिन में तबदील करने के बारे में सोचें अगर आप सही लोगों को अपनी क्षमताए और प्रतिभा दिखाएंगे तो जल्दी ही लोगों की निगाहों में आपकी नई और बेहतर चवी होगी अंजान लोगों से बात करना ठीक है लेकिन उनकी विश्वसनियता जाने बिना उनको अपने जीवन की बातें बताकर आप अपना वक्त ही जाया करेंगे और कुछ नहीं आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि कई मामलों में आपसी असहमती रह सकती है और इससे आपके रिष्टे कमजोर होंगे उपाए हैं सोने की चैन जो पेट तक स्पर्श करती हो धारन करना स्वास्ते की द्रिष्टी से अच्छा है भागेशाली रंग हैं औरेंज, भागेशाली अंख हैं एक आपके लिए वास्तुटिप्स आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी न हो, इसके लिए पुश्य नक्षत्र में शंख पुश्पी की जर्चांदी की डिब्बी में रख कर तिजोरी में रखे पुजापाट जब तब का पूर्ण फल प्राप्त करने है तु सदैव शाकहारी वस्तों का ही सेवन करें और मास मच्छी का त्याग करें